हाई गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छी होंगे तो आज की वीडियो में आपके साथ ओईलिंग कॉम्बिंग एंड स्लीक ब्रेट के वीडियो कर रही हूं और आज मैं ओईलिंग एंड कॉम्बिंग कर रही हूं अपने सिस के तो गाइज अगर आपको मेरी यह विडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को कर देना सब्सक्राइब तो गाइज ऑइलिंग करने के लिए मैं यहां पर होमेड ऑइल का यूज कर रही हूं इस ऑइल को मैंने घर पर ही बनाया है नीम इसमे आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगी अगर आप देखना चाहते हैं कि यह वाल मैंने कैसे बनाया है बहुत ही अच्छा वाल है अगर आपको डेंडरफ की प्रॉबलम है अगर आपको इचिंग की प्रॉबलम है तो यह ओईल यूज करने से आपकी यह सा आपके बालों में से स्मेल ला रही है या फिर चिप-चिप कर रहा है बिल्कुल भी नहीं बहुत अच्छा वाल और एट इचिंग की प्रॉबलम एटेंडरफ की प्रॉबलम तो आपकी बिल्कुल ही खतम हो जाएगी हियर फॉबलम भी धिरे-धिरे खतम होगी आप मेरे सि सिस्टर अपने बालों का ज़यान रखती है काफी केर करती है अपने बालों की शैंपू कंडीशनर स्पा मतलब प्रॉपर एक रुटीन है उसकी मतलब हीर के रुटीन है पूरी Oiling वो हफ़ते में एक बार जरूर करती है अपने बालों को बहुत ज़्यदा dry नहीं रखती है क्योंकि अगर हम बालों को ज़्यादा dry रखेंगे तो हमें कोई ना कोई बालों से related problem ज़रूर होई जाती है सबसे पहले तो hair fall की problem ही हमें होती है जरूरी नहीं है कि आपको यही oil यूज करना है जो oil आपको अच्छा लगता है जो आप daily base पर यूज करते हैं आप उसी oil को यूज कर सकते हैं मतलब oil जरूर आपको यूज करना है आपको अपने बालों को dry नहीं रखना है ज्यादा सुक्षे सुक्षे आपको अपने बालो को नहीं रखना है अगर आप अपने बालो के अच्छी तो आपके बाल काफी ज्यादा long strong healthy बन सकते हैं इसके इलावा शैम्पू कंडिशनर आपको बारबर चेंज नहीं करने चाहिए मतलब जो आपको अच्छा लगता है वही शैंपू आप यूज कीजिए बारबर शैंपू चेंज मत कीजिए कंडिशनर चेंज मत कीजिए ओयल को बारबर चेंज मत कीजिए तो देखे स्कैल्पर और लेंथ पर अच्छी तरह से मैं ओयल लगा रही हूँ बहुत ज़्यादा ओयल मैंने उसके बालो में नहीं लगाया है बहुत थोड़ा सा ओयल स्कैल्पर लगाया है थोड़ा सा लेंथ पर और साथ में बिल्कुल हलके हाथों से मैं मसाज कर रही हूँ लेंथ पर आप देख सकते हैं कि हलके हाथों से मैं मसाज कर रही हूँ बालों को जोड़ जोड़ से रगड़ना नहीं है तो आप देख सकते हैं कि बहुत कम मैंने उसके बालों में ऐल लगाया है मसाज की है, अब मैं उसके बालों में अच्छी तरह से कॉम्बिंग करूंगी मेरे सिस्टर की बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा लॉंग है मतलब काफी लंबे बाल है बट उसके बाला आप देख सकते हैं कि बिल्कुल सिल्की स्ट्वेट बाल है यहर फॉल की प्रॉब्लम भी बिल्कुल नहीं है तो देखें टैंगल उसके बालों में बिल्कुल भी नहीं थे जो भी थोड़े बहुत टैंगल से वो मैंने अच्छी तरह से उसकी कॉम्बिंग कर दी है बाल आप देख सकते हैं कितने सिल्की कितने सुन्दर बाल हैं बिल्कुल थोड़ा सा ही मैंने ओईल लगाया हैं जरूरी नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा अपने बालों में ओईल लगाना है बहुत हैवी हेर ओईलिंग करनी हैं नहीं फ्रेंड्स आप हफते में एक ये दो बार ही ओईलिंग कीजिए बट आप चाहे तो बिल्कुल थोड़ा सा ओईल भी लगा सकते हैं बस आपको अपने बालों को ज्यादा ड्राय ड्राय नहीं रखना है तो देखें कॉंबिंग मैंने अच्छी तरह से उसकी कर दी है अब मुझे उसकी एक सिलीक ब्रेड बना देनी है काईज अगर आपको मेरी येवली वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना आप वीडियो सारी देखते हैं बट लाइक नहीं करते हैं बहुत कम लाइक आते हैं मुझे प्लीज गाईज वीडियो बनाने में बहुत जादा मेहनत लग है ने देखिए मैं उसकी ब्रेट बनारही हूं सिंगर सलीक ब्रेट मैंने बनाये है इतने सुन्दर बाल है ना मतलब मैं उसके और लिंग कर्री ओं मुझे पूरा ऐसे फित वह रहा था कि बहुत ही प्यारे बहुत सुन्दर सिल्की बाल है कि ब्रेड आप देख सकते हैं उसकी कितनी सुंदर ब्रेड बनी है खोप गाईज आपको मेरी ये वली वीडियो अच्छी लगी होगी ये वली वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना और गाईज और ये भी बताना कि आप और कौन-कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं तो मतलब जशन के हेर स्टाइल की वीडियो सभी रिक्वेस्ट कर रहे हैं बट प्लीज फ्रेंड्स औरी वो मैं नहीं बना सकती जशन बिल्कुल भी नहीं मानता है मैं खुद नहीं बनाना चाहती क्योंकि नहीं अच्छा रगता है तो गाइस वोप आपको ये वली वीडियो अच्छी लगे होगी वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताना तो चलिए फ्रेंड्स मिलूंगे मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू बाई